वो साइन दिखा रहा है, ये देखिए ये देखिए।
अस्सलाम वालेकुम guys, what's up and welcome back to another video. और आज हम करने वाले हैं pubg test gaming review Mi 10t Lite का। और यहाँ पर एक बहुत अच्छी बात है आप लोगों के लिए कि बहुत सारे लोग मुझे रिक्वेस्ट कर रहे थे कि लास्ट टाइम कि अली भाई अपनी वीडियो में ना ड्यूरिंग pubg test आप लाइव FPS चेक करवाया करेंगे। तो यहाँ पर मैंने FPS मीटर को भी इंस्टॉल कर लिया है, मतलब अब लाइव FPS हम चेक करेंगे ड्यूरिंग गेम प्ले के कितने फ्रेम ड्रॉप होते हैं, मैक्सिमम कितने फ्रेम तक यहाँ पर आप pubg खेल सकते हैं। यहाँ पर हम 120 हर्ट्ज़ के रिफ्रेश रेट के साथ खेलेंगे और साथ FPS आपको चेक करवाता रहूँगा कि मैक्सिमम कितने पर जा सकते हैं। उसके अलावा अगर ओवरऑल बात की जाए तो यहाँ पर आपके पास प्रोवाइड है एक Snapdragon 750G का बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग चिपसेट आपको प्रोवाइड किया गया है, वो भी सारा चेकआउट करेंगे क्या ये डिवाइस हीट होती है नहीं होती। उसके अलावा इस डिवाइस में मैंने एन टू टू की एप्लीकेशन भी कर लिया है और उसका स्कोर भी चेक करेंगे कि ओवरऑल कितना स्कोर निकल गया है। सो अगर आप भी इंटरेस्टेड है Mi 10t Lite को लेने के लिए तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल हो सकती है। इसमें सारे गेमिंग डाउट और इसकी पावर कितनी है चिपसेट की, वो सारे के सारे आपके डाउट क्लियर हो जाएंगे। उसके अलावा इस डिवाइस की अनबॉक्सिंग मैंने अपलोड कर दी है, अगर वो भी आप देखना चाहते हैं तो वो भी आप चेकआउट कर सकते हैं। चैनल पर अनबॉक्सिंग भी अपलोडेड है, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक भी मिल जाएगा। अगर आप चैनल पर नया गए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इस तरह की मजीद वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करते वक्त बेल नोटिफिकेशन को लाजमी प्रेस कीजिएगा, नहीं तो आपको पता भी नहीं लगा कि मैंने कोई वीडियो अपलोड की भी है कि नहीं। सो अभी ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते, मैं आपको ज्यादा बोर नहीं करता। अब जाके इसकी क्विकली तरीके से pubg test gaming review करते हैं और देखते हैं कि मैक्सिमम कितने FPS पर जाता है, कितने FPS ड्रॉप होते हैं, वो सारा चेकआउट करते हैं।
अस्सलाम वालेकुम जी, तो ये है जी आपकी डिवाइस Xiaomi Mi 10t Lite। सबसे पहले तो आपने केस लाजमी यूज़ करनी है, फिंगरप्रिंट सेंसर रोल करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले इस डिवाइस का आपको एन टू टू स्कोर दिखा दूं। अगर बात करें इस डिवाइस के एन टू टू स्कोर की तो ये निकल के आ रहा है, खुद ही देख लें आप, तीन लाख चौंतीस हज़ार एक सौ चौंसठ, बहुत ज़्यादा स्कोर निकल के आ रहा है। इसमें Snapdragon 750G का एक 5G enable chipset लगाया गया है। नो अब देख लेते हैं कि pubg को लोड होने में कितना टाइम लगता है। तो यहाँ पर pubg को स्टार्ट कर लिया हमने और देखते हैं कि इसको कंप्लीट लोड होने में कितना टाइम लगता है। नो इस डिवाइस को फुली लोड होने में लगे हैं अराउंड बाईस तेईस सेकंड के आसपास लगे हैं। यहाँ पर टाइमर भी मैंने पहले स्टार्ट कर दिया था और यहाँ पर लॉबी में थर्टी एफ पी एस पर आपको देखने को मिली है यहाँ पर, और सिक्सटी हर्ट्ज़ पर डिस्प्ले है। इसको पहले तो कन्वर्ट करते हैं वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ पर, ताकि हम वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ पर लेकर जाएँ और इसे अच्छी तरह से यहाँ पर हम गेमिंग कर सकें। यहाँ पर 120 हर्ट्ज़ का ही रिफ्रेश रेट है बेसिकली, वहाँ पर 60 हर्ट्ज़ शो हो रहा था। तो यहाँ पर गेम स्टार्ट हो गई है और गेम को फुल लोड होने में लगे हैं अराउंड 20-22 सेकंड लगे हैं। और यहाँ पर गेम को स्टार्ट कर लेते हैं और देखते हैं कि कितना टाइम लगता है, वो भी सारा चेकआउट करेंगे। उसके अलावा लाइव FPS counter भी आपके सामने है और टेन एटी पी तक ये मैक्सिमम FPS को करता है। और इसके बाद सिक्सटी हर्ट्ज़ रिफ्रेश रेट है और यहाँ पर FPS देख लें आ, कैसे ड्रॉप होते हैं, वो भी सारे का सारा यहाँ पर हम चेकआउट करते हैं। तो सबसे पहले गेम को लोड होने देते हैं और देन ये भी देखते हैं कि यहाँ पर मैक्सिमम ग्राफिक्स कितने हैं। यहाँ पर नो डाउट ग्राफिक्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे निकल के आ रहे हैं, लेकिन फर्स्ट ऑफ ऑल तो हम यहाँ पर ये जगह चेक करते हैं कि मैक्सिमम ग्राफिक्स कितने हैं।
यहाँ पर हम ग्राफिक सेटिंग में जाते हैं, थोड़ा सा एंगल चेंज हो जाए माजरत। यहाँ पर हम जाते हैं एच डी आर में और यहाँ पर एच डी के साथ हाई फ्रेम रेट पर हमारे पास ऑप्शन है और स्मूथ प्लस अल्ट्रा के साथ हम जा सकते हैं। उसके अलावा बैलेंस प्लस अल्ट्रा का ऑप्शन है हमारे पास और उसके अलावा एच डी प्लस हाई का ऑप्शन है। और उसके अलावा नेक्स्ट जाके ये भी चेकआउट करते हैं कि इस डिवाइस में जो जायरोस्कोप है वो कौन सी है, हार्डवेयर बेस्ड है, सॉफ्टवेयर बेस्ड है, उसकी परफॉर्मेंस कैसी है, वो सारे का सारा हम चेकआउट कर लेंगे। उसके अलावा फ्रेम ड्रॉप होते हैं कि नहीं होते वो भी सारा चेक करेंगे। यहाँ पर अभी के लिए फ्रेम की बात की जाए तो यहाँ पर थर्टी एफ पी एस दिखा रहा है और यहाँ पर गेम को लोड होने देते हैं और गेम स्टार्ट होगी तो देन हमें एग्जैक्ट पता लगेगा कि यहाँ पर मैक्सिमम कितने एफ पी एस पर यहाँ पर गेम खेल सकते हैं। Now it's time to jump, हम यहाँ पर जंप लगा लेते हैं और यहाँ पर एक ऐसे रश वाले एरिया में जाते हैं, यहाँ पर हमें एनिमी ज़्यादा देखने को मिले और हमें साथ साथ ये भी पता रहे और साथ साथ हमें ये भी पता चलता रहे कि हमारा एफ पी एस कितने पर जा रहा है, मैक्सिमम एफ पी एस यहाँ पर कितना आप देख सकते हैं, जो कि मैंने नॉर्मल देखा है यहाँ पर फोर्टी एफ पी एस के आसपास जाता है, thirty nine thirty eight F P S पे जाती है गेम, जो कि मैंने ऑफ स्क्रीन गेमिंग करके देखी है। सो, अभी बात कर लेते हैं यहाँ पर सबसे पहले तो लैंड होते हैं और यहाँ पर देखते हैं कि मैक्सिमम एफ पी एस कितने जाते हैं। सो नो अभी हम चेकआउट कर लेते हैं कि यहाँ पर एफ पी एस कितने और यहाँ पर कुछ एनिमी हमें देखने को मिलेंगे, कुछ गन कलेक्ट करते हैं, देन देखते हैं कि ये डिवाइस लैग वगैरह करती है कि नहीं करती है। आई डोंट थिंक सो कि ये डिवाइस लैग वगैरह करेगी क्योंकि जो चिपसेट यहाँ पर लगा दिया गया है वो बेस्ट है आप लोगों के लिए। तो यार एक बार ये एंगल थोड़ा सा मुझे बना लेने दें ताकि आप यहाँ से देख लीजिएगा, मैं यहाँ से ज़रा गेम प्ले कर लूँ। सो यहाँ पर थर्टी एफ पी एस पर भी गेम चल रही है और यहाँ पर एफ पी एस थोड़े से ऊपर नीचे भी हो रहे हैं, वो भी सारा का सारा चेकआउट करेंगे। सबसे पहले तो कुछ गन कलेक्ट कर लें और देन ही हमें पता लगेगा कि एफ पी एस कितने मैक्सिमम जाते हैं। तो यहाँ पर अगर देखें तो कुछ गन हमें मिल गई हैं, बहुत अच्छी बात है। यहाँ पर F P S twenty nine thirty के आसपास रह रहे हैं, तो मुझे उम्मीद है कि एफ पी एस ऊपर जाएंगे, आ, लेकिन देखते हैं कितने ऊपर जाते हैं, वो सारा चेकआउट कर लेंगे। उसके अलावा अगर बात करें अभी के लिए तो गेम का जो एक्सपीरियंस है बहुत ज़्यादा स्मूथ निकल के आ रहा है। मुझे कुछ एनिमीज यहाँ पर दिख गए हैं और यहाँ पर मैं उनके पास ही जा रहा हूँ और देखते हैं कि वो मुझे मारते हैं या मैं उन्हें मारता हूँ। सो, सारे का सारा भी चेक कर लेते हैं। यहाँ पर एनिमीज कहाँ कहाँ गए भाई, कहाँ गए कहाँ गए, यहाँ से पहाड़ी, यहाँ से भी ये देखें यार, अब हमें बॉट मारेंगे, बॉट हमें मारेंगे, ये तो हाल है हमारा। लेकिन नहीं, मेरी थोड़ी सी गेम इंप्रूव हो रही है। यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा गन है इसके पास। और उसके अलावा यार जाते हैं यहाँ पर सामने भी कुछ एनिमीज मुझे लग रहा है कि यहाँ पर होंगे। यहाँ पर वो साइन दिखा रहा है, ये देखिए ये देखिए, यहाँ पर इसको भी मारते हैं। यहाँ पर ये देखिए, यहाँ पर नीचे छुप के सांप बन गया था और हमें मारा था, लेकिन आपके भाई ने सबसे पहले इसको ढूंढ के मारा है। और यहाँ पर टू किल हो गई हैं हमारी बहुत ही जल्दी। और अभी इसके पास गन भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। यहाँ पर मैंने पिक कर लिया है और यहाँ पर मुझे पड़ी है और कहाँ से पड़ी है वो देखिए वो देखिए वो देखिए वो देखिए। और यहाँ पर हमें इसने हो, हमने इसे मार दिया है। और यहाँ पर कुछ वहाँ से भी पड़ी हैं, वो भी इसको भी किल कर दिया है। और, और ये देखिए और ये देखिए और ये देखिए, ये नीचे सांप बन के हमें मार रहा था। तीन किल हो गई हमारी बहुत ही जल्दी। और चौथी भाई, चौथी किल कहाँ गई है? ये भी यही था और इसको भी हमने मार दिया है। मतलब चार किल हो गई है हमारी बहुत ही जल्दी। और यहाँ पर FPS की बात की जाए तो अभी FPS यहाँ पर 29 FPS, 30 FPS के आसपास यहाँ पर गेम जारी है। और यहाँ पर अगर रिफ्रेश रेट की बात की जाए तो वहाँ पर 60 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट जा रहा है। और यहाँ पर अगर डिस्प्ले की बात की जाए तो 1080p की डिस्प्ले है। उसके अलावा यहाँ पर गेम मोड में आपको दिखा दूँ सबसे पहले तो यहाँ पर ग्राफिक्स की बात की जाए तो यहाँ पर हम स्मूथ प्लस अल्ट्रा पे चले जाते हैं और स्मूथ प्लस अल्ट्रा में जाके हम देखते हैं कि गेम प्ले कैसे चलती है। हम स्मूथ प्लस अल्ट्रा में जाएंगे तो यहाँ पर एफ फ्रेम रेट ज़्यादा हो जाएगा। यहाँ पर स्मूथ प्लस अल्ट्रा में अगर हम जाते हैं तो फ्रेम रेट 40 के आसपास रहता है। अ, वैसे एच डी मोड में हमारे पास एफ पी एस रहता है 30 के आसपास, लेकिन यहाँ पर अगर एफ पी एस की बात की जाए 39, 40, 41 में लैग करता है, यहाँ पर कहीं मतलब आगे पीछे रहता है। और मैंने ऑफलाइन में, ऑफ स्क्रीन में सॉरी, मैंने जो गेम प्ले किया है वो किया है यहाँ पर forty, forty one, forty, forty F P S पे आसपास। सो यहाँ पर मेरा गेम एक्सपीरियंस काफ़ी ज़्यादा अच्छा निकल के आया है। उसके अलावा मैं अपना off the screen experience share करूँ तो इस डिवाइस में मुझे किसी किस्म का कोई भी लैग देखने को नहीं मिला। और यहाँ पर अगर बात की जाए, लैग हल्का सा आता है, अ, उन मोमेंट्स पर जहाँ पर बहुत ज़्यादा रश लग जाता है और बहुत ज़्यादा आपके पास शाउट हो रहा होता है, मतलब बहुत ज़्यादा एनिमीज आ जाते हैं आपके आसपास, तो हल्का फुल्का ये लैग करता है। वैसे ये लैग डिवाइस नहीं करती। अ, उसके अलावा बात की जाए यहाँ पर फ्रेम रेट की तो फ्रेम रेट कॉन्स्टेंटली, अ, 40 के आसपास रहते हैं, 40 F P S, 39 F P S यहाँ पर फ्रेम रेट रहता है। यहाँ पर फ्रेम रेट भी साथ लगा हुआ है, आप जाकर चेकआउट यहाँ पर कर सकते हैं। अ, उसके अलावा हम एक और एरिया में चलते हैं, वहाँ जाकर कुछ गेम प्ले करते हैं और देन चेकआउट करते हैं। उसके अलावा जायरोस्कोप की बात कर ले तो यहाँ पर जायरोस्कोप पे भी आ जाते हैं, मैं तो भूल गया था, मुझे अनएक्सपेक्टेडली याद आ गया। यहाँ पर जायरोस्कोप कहाँ गई है, जायरोस्कोप ऑन करते हैं, यहाँ पर जायरोस्कोप ऑन हो गई है और ये जायरोस्कोप बहुत ज़्यादा स्मूथ वर्क करती है। एक हार्डवेयर बेस्ड जायरोस्कोप है यहाँ पर आपको प्रोवाइड की गई। और मैं एक रशी एरिया में हूँ, इस वजह से मुझे बहुत ज़्यादा एनिमीज यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। उसके अलावा जायरोस्कोप की बात की जाए तो जायरोस्कोप बहुत ज़्यादा स्मूथ है, अ, किसी किस्म का कोई लैग नहीं है इस डिवाइस में, जायरोस्कोप में। तो मतलब जायरोस्कोप के इसको फुल टेन बटा टेन नंबर है और वो भी आप चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पर मैं कुछ हिला जुला के डिवाइस को ना कर रहा हूँ कि अल्लाह करे लैग कर जाए तो मैं आपको दिखा सकूँ, लेकिन ये लैग नहीं कर रही यार, इस बात को मानना पड़ेगा। तो 7 किल तो हमारी हो गई हैं अभी, और चलते हैं किसी रशी एरिया में और देखते हैं हमें कुछ और एनिमी मिलते हैं कि नहीं मिलते। अगर मिलते हैं तो ठीक है, नहीं मिलते तो हम फिर किसी और एरिया में चले जाएंगे। सो यहाँ पर हमें एक व्हीकल देखने को मिल गई थी और हम व्हीकल पर बैठ गए हैं और हम जा रहे हैं किसी रशी एरिया में जहाँ पर हमें एनिमीज देखने को मिलेंगे ज़्यादा से ज़्यादा। हम जा रहे हैं फार्म एरिया में और यहाँ पर उम्मीद है कि मुझे कुछ ना कुछ तो देखने को मिलेगा। अगर नहीं मिलता तो भाई हम यहाँ पर ही ब्रेक लगा देंगे। तो भाई आप देख रहे हैं गाड़ी की स्पीड, देख रहे हैं गाड़ी की स्पीड आप देख रहे हैं ना, देख रहे हैं, बताएं मुझे comment सेक्शन में। तो फाइनली गाइस ये था pubg test Mi 10t Lite का। यहाँ पर बात करें मेरे ओवरऑल एक्सपीरियंस की तो एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा स्मूथ निकल गया है, डिस्प्ले बहुत ज़्यादा स्मूथ है। उसके अलावा FPS की बात करें तो 40 FPS के आसपास रहती है अगर आप जाएँ उस ऑप्शन के साथ। लेकिन उसके अलावा बात की जाए यहाँ पर जायरोस्कोप मुझे बहुत ज़्यादा आउट क्लास देखने को मिली है। जायरोस्कोप में किसी किस्म का कोई भी लैग नहीं था और हार्डवेयर बेस्ड एक जायरोस्कोप है और बहुत अच्छी तरह वर्क करती है। उसके अलावा अगर बात करें डिवाइस में हीटिंग इशू की तो मैंने वैसे भी ऑफ स्क्रीन भी 3-4 घंटे गेमिंग किया तो मुझे कोई हीटिंग इशू यहाँ पर महसूस नहीं हुआ। चिपसेट भी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है यहाँ पर Snapdragon 750G का। तो अगर आप एक गेमिंग के लिए इस डिवाइस को लेना चाहते हैं तो आप डेफिनेटली इस डिवाइस को कंसिडर कर सकते हैं। यहाँ पर हल्का फुल्का लैग तब आता है जब बहुत ज़्यादा रश आपके पास लग जाता है एनिमीज़ का, हल्का फुल्का लैग आता है, मतलब नेग्लिजिबल आप कह सकते हैं, लेकिन हाँ वो एग्जिस्ट करता है। सो यही था एक्सपीरियंस मेरा Mi 10t Lite का PUBG के साथ। अ, बाकी अगर इसका आपको कैमरा टेस्ट वगैरह और कुछ सैंपल चाहिए तो आप मुझे बता सकते हैं comment बॉक्स में, अ, मैं उसकी वीडियो बना दूंगा। अ, आपकी क्या ओपिनियन है Mi 10t Lite के बारे में, आप मुझे comment बॉक्स में बता सकते हैं। मेरा एक्सपीरियंस काफ़ी ज़्यादा अच्छा निकल के आया है अ, अगर गेमिंग वाइज बात की जाए। आप मुझे बता सकते हैं आपके क्या एक्सपीरियंस निकल के आए हैं। उसके अलावा इस वीडियो के बारे में आपकी क्या ओपिनियन है आप मुझे comment बॉक्स में बता सकते हैं। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।